स्टैटिस्टिक्स के रिस्पेक्ट में ये जो पर्टिकुलर न्यूज है इंपॉर्टेंट है। bilateral trade की बात की जाए तो China हमसे हमारा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर था, अब यूएस India का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर हो गया। China सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर कब था? 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में, और 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में यूएस India का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर हो गया है। अब 2021-22 फाइनेंशियल ईयर की बात की जाए तो यूएस और India के बीच में bilateral trade हुआ है 119.42 बिलियन डॉलर्स का। मतलब India ने जितना यूएस को एक्सपोर्ट किया और यूएस ने जितना India को एक्सपोर्ट किया, या फिर कह लीजिए कि India ने यूएस से जितना इंपोर्ट किया और यूएस ने India से जितना इंपोर्ट किया, ये कंबाइंड फिगर निकल के आ रहा है 119.42 बिलियन डॉलर। और यही फिगर अगर आप China के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो वो है 115.42 डॉलर। मतलब हमने यूएस के साथ bilateral trade China से लगभग 4 बिलियन डॉलर किया है, ज्यादा मतलब बहुत ज्यादा नहीं है, बट फिर भी bilateral trade हमारा अब यूएस से China से ज्यादा है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो यूएस के साथ जो India के स्टैटिस्टिक्स हैं वो India के फेवर में है और China के साथ India के अगेंस्ट में है। क्यों? क्योंकि देखिए हमने एक्सपोर्ट ज्यादा किया है यूएस को और इंपोर्ट कम किया है, वहीं पे China के साथ हमने इंपोर्ट ज्यादा किया और एक्सपोर्ट कम किया। फॉर एग्जाम्पल अगर आप India यूएस की बात करोगे तो हमने यूएस को एक्सपोर्ट किया है 76 बिलियन डॉलर और हमने यूएस से इंपोर्ट किया है 43 बिलियन डॉलर। सोचिए 76 बिलियन डॉलर हमने यूएस को भेजा है सामान, ठीक है ना, हमने एक्सपोर्ट किया अपना सामान और वहां से मंगाया 43 बिलियन डॉलर का। मतलब यहाँ पे हम यूएस के साथ ट्रेड सरप्लस में है, कितने के? लगभग 32 बिलियन डॉलर्स के ट्रेड सरप्लस में। और वहीं अगर आप China के साथ चले जाओ तो China के रिस्पेक्ट में हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। China से हमने इंपोर्ट किया है 94 बिलियन डॉलर का और उनको भेजा केवल 21 बिलियन डॉलर है। मतलब China के साथ जो हमारी ट्रेड डेफिसिट है वो लगभग 73 बिलियन डॉलर्स की है। बहुत ही बुरे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं दोस्तों ये। China के साथ ट्रेड बैलेंस बिठाना बहुत जरूरी है, इससे पता चलता है कि हमारी इकोनॉमी China पे हद से ज्यादा डिपेंडेंट है और ये India के लिए अच्छी खबर नहीं है। बेटर यही रहेगा कि हम यूएस के साथ अपने bilateral trade को बढ़ाएं, ओवरऑल ट्रेड निगोशिएशंस में हम यूएस से कुछ कंसेशंस मांगे, यूएस के साथ अपने बाइलेटरल, क्योंकि देखिए हो सकता है आगे आने वाले समय में ये जो ट्रेड डेफिसिट है यूएस की हमारे रिस्पेक्ट में, जो हमारा ट्रेड सरप्लस है यूएस के साथ इंटरेस्ट bilateral trade में, ये हो सकता है थोड़ा बैलेंस होने लगे, हो सकता है ये ट्रेड डेफिसिट कम होने लगे, ट्रेड सरप्लस हमारा कम होने लगे, मतलब हम जितना एक्सपोर्ट कर रहे हैं उतना इंपोर्ट करने लगे यूएस से, वो तब भी बेटर होगा विद रिस्पेक्ट टू कि हम China के साथ 73 बिलियन डॉलर्स की ट्रेड डेफिसिट लेके बैठे। मतलब कल की डेट में अगर हम China से इंपोर्ट कम करने की सोचें तो हमारे पास प्रॉपर अल्टरनेटिव्स होने चाहिए और इन्हीं प्रॉपर अल्टरनेटिव्स को डेवलप करने के लिए आईपीईएफ नाम का ये जो एग्रीमेंट शुरू किया जा रहा है, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क ये India की मदद कर सकता है। एक और छोटा सा स्टैटिस्टिक्स बता दूँ, China India का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर रहा है 2013-14 से लेके 2017-18 तक, मतलब 2013-14 फाइनेंशियल ईयर, 14-15 फाइनेंशियल ईयर, 15-16 फाइनेंशियल ईयर, 16-17 फाइनेंशियल ईयर और 17-18 फाइनेंशियल ईयर, इसमें India ने China के साथ सबसे ज्यादा ट्रेड किया। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखो तो यूएई बन गया India का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर। 2019-20 में यूएई था India का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर। 2020-21 में फिर से China बन गया और अब यूएस India को सरपास कर चुका है। और आगे आने वाले समय में ऐसा बोला जा रहा है कि यूएस और India का बायलेटरल एंगेजमेंट बढ़ेगा। यूएस खुद इस चीज को कोशिश करना चाहता है कि India की इकोनॉमी बहुत हद तक China से अलग हो जाए। यूएस इस बात को जानता है कि India का इंपोर्ट मार्केट बहुत हद तक चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर यूएस India की मदद कर सकता है चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंडेंस कम करने की, तो डेफिनेटली China से कम इंपोर्ट करेगा India. हम खुद चाहते हैं कि हम China से कम इंपोर्ट करें, बट हमारी मजबूरी है, हम फंसे हुए हैं। जब ये overall line of actual control पे बवाल चल रहा था तो भारतीय पॉलिटिशियंस और भारतीय बिजनेसमैन ने अपनी मजबूरी दिखाई। बहुत सारे ऑटोमोबाइल सेक्टर और फार्मास्यूटिकल सेक्टर के कंपनी एग्जीक्यूटिव्स बोलने लगे कि हमारी कंपनियाँ बंद हो जाएँगी अगर China से इंपोर्ट बंद हुआ तो। तो ये जो मजबूरी है हमारी China के इंपोर्ट के डिपेंडेंस के ऊपर, इसे कम करने की जरूरत है। और यूएस एक ऐसी कंट्री है जो हमारी मदद कर सकता है। इसीलिए इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क जैसे जो इनिशिएटिव्स है वो India के बहुत काम के। कल की डेट में इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के अंदर मान लो कोई सप्लाई चेन China से रिलोकेट करके वियतनाम चली जाती है, तो हमें वियतनाम से इंपोर्ट करने में उतनी प्रॉब्लम नहीं होगी जितनी China से करने में हो रही है। तो इंपोर्ट डिपेंडेंस ऑन China इसे किसी भी हाल में कम करने की जरूरत है। ये सरकार भी जानती है, यूएस भी जानता है, इसलिए हो सकता है आगे आने वाले समय में यूएस India की मदद करे। एक और चीज, 2021-22 में टॉप ट्रेडिंग पार्टनर India का कौन है? यूएस, 119 बिलियन डॉलर। दूसरा China 115 बिलियन डॉलर। यूएई है तीसरे नंबर पे 72.9 बिलियन डॉलर। उसके बाद सऊदी अरेबिया 42.85 बिलियन डॉलर। उसके बाद इराक 34.33 बिलियन डॉलर। उसके बाद सिंगापुर 30 बिलियन डॉलर। ये कुछ फिगर्स हैं, याद रखिएगा, काम आ जाएँगे। Thank you for watching friends. छोटी सी क्रिस्प न्यूज थी जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। I hope आपको पसंद आई हो। ज्यादा से ज्यादा लोग साथ लेक्चर को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के जाइएगा। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए।